नमस्कार दोस्तों, Awadhesh Pratap Singh विश्वविद्यालय रीवा मध्य प्रदेश aps university rewa ने संशोधित टाइम टेबल जारी कर दिया है। इसमें revised time table BEd first year new course main supplementary exam 2022। इसमें जो भी स्टूडेंट हैं बीएड के, bachelor of education first year प्रथम वर्ष के new course main supplementary exam 2022 के लिए, और ये नया टाइम टेबल है, संशोधित टाइम टेबल है। और इसमें आपके जब एग्ज़ाम होंगे 15 जुलाई से शुरू होंगे। 15 जुलाई से टाइमिंग रहेगा nine A M to twelve noon तक, नौ से सुबह 9 बजे से 12 बजे तक एग्ज़ाम है। 15 जुलाई को आपका फर्स्ट पेपर होगा education and education in India status problems and issues, Bharat में शिक्षा स्थिति समस्याएं एवं मुद्दे। फिर दूसरा पेपर होगा आपका 18 जुलाई को, सेकंड पेपर है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, बाल्यावस्था एवं विकास। फिर उसके बाद 21 जुलाई को आपका तीसरा पेपर होगा लर्निंग एंड टीचिंग, अधिगम एवं शिक्षण। फिर उसके बाद है 23 जुलाई को चौथा पेपर आपका होगा करिकुलम डेवलपमेंट एंड स्कूल, पाठ्यक्रम विकास एवं विद्यालय। फिर उसके बाद 25 जुलाई को आपका पेपर होगा fifth paper education policies school leadership and management, यानी शैक्षिक नीतियाँ, विद्यालय नेतृत्व एवं प्रबंधन। तो इस तरह से आपकी ये पेपर है। फिर उसके बाद आपका 27 जुलाई को पेपर होगा सिक्स छठवां, जो कि पीसी वन है, optional papers pedagogy of a school subject part one any one. तो आपका जो शैक्षणिक विषय था उससे संबंधित होगा, जिसमें से हिंदी है, इंग्लिश है, Urdu, Sanskrit, science, physics, chemistry, इनमें से कोई भी एक जो आपने लिया है सब्जेक्ट उसके अनुसार से। फिर 29 जुलाई को आपका सेवेंथ पेपर होगा, सातवां पीसी टू है, जो कि optional papers pedagogy of a school subject part second any one, जिसमें है social science, history, civics, geography, economics, commerce, life science and maths. इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट जो आपने शैक्षणिक विषय के रूप में चुना हुआ है उसको आप जिसको आपने लिया है उसकी एग्ज़ाम होगा। ठीक है, तो इस तरह से था बीएड का नया टाइम टेबल। तो आप इसको चेक कर सकते हैं और उसके अनुसार से अब आपके एग्ज़ाम होंगे। और अब आइए देखते हैं एमएड के संबंध में। तो ये है एमएड यानी master of education, revised time table है, संशोधित समय सारणी है।
MEd first year supplementary examination 2022। Time रहेगा nine A M to twelve noon तक। आपके एग्ज़ाम शुरू होंगे 15 जुलाई से। 15 जुलाई को फर्स्ट पेपर है आपका फिलोसॉफिकल प्रोस्पेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन। फिर उसके बाद 18 जुलाई को आपका पेपर होगा second psychological perspectives of education. फिर 21 जुलाई को आपका थर्ड पेपर होगा एजुकेशनल रिसर्च फर्स्ट। फिर 25 जुलाई को आपका पेपर होगा fourth paper research data analysis and interpretation first. फिर उसके बाद 28 जुलाई को आपका पांचवा पेपर होगा ऑप्शनल पेपर एनी वन, जिसमें से कोई एक आपने लिया होगा, इनमें से है educational administration, special education, teacher education, guidance and counselling, educational technology, curriculum studies. तो इनमें से कोई एक सब्जेक्ट जो आपने लिया है 28 जुलाई को ये ऑप्शनल पेपर का एग्ज़ाम है। तो इस तरह से ये नया टाइम टेबल है, तो आप चेक कर सकते हैं और ये संशोधित टाइम टेबल है। बस इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।